Good morning students, I hope you all are good. Students, हमने हमारा मैथ्स का chapter one and two complete कर लिया था। मुझे उम्मीद है कि आपने अपनी फेयर कॉपीज़ पर अपना काम कंप्लीट कर लिया होगा। अगर आपने नहीं किया तो आप लोग कंप्लीट कर लो उसको। हमने कुछ टॉपिक्स को छोड़ा है जो हम बुक में करेंगे। जब भी आपके स्कूल खुलेंगे तब हम उन टॉपिक्स को बुक में करेंगे। अभी हम वही काम करेंगे जो हम नोट कॉपी पर करेंगे। सो, आज हम आज हम चैप्टर वन की रिवीजन करेंगे। चैप्टर वन आपको याद होगा, उसका नाम था numbers up to nine hundred ninety nine, numbers up to nine ninety nine. तो मैंने कल आपको इसके असाइनमेंट सेंड की थी मंडे को। तो आज हम, मुझे उम्मीद है कि आपको वो समझ आ गया होगा, आपने सॉल्व की होगी। अगर नहीं की तो आज हम उसको सॉल्व करेंगे, आप भी साथ साथ कर लो। तो अपनी नोट कॉपीज आप अपने पास रख लो जिस पर आपने वो असाइनमेंट नोट की है। तो फर्स्ट हमारा क्वेश्चन था राइट द नंबर्स। तो हमें न कुछ नंबर नेम्स दिए होंगे, उनके हमने क्या लिखने हैं, नंबर्स। तो फर्स्ट क्या है हमारा, एटी थ्री, एटी थ्री। तो एटी थ्री को हम मैथ्स में कैसे लिखते हैं, eight three, eight three is equal to eighty three. Second था हमारा क्वेश्चन थर्टी टू, थर्टी टू। तो थर्टी टू को हम मैथ्स में कैसे लिखेंगे, three two thirty two. Third question is fifty seven, third question is fifty seven. तो फिफ्टी सेवन को हम मैथ्स में कैसे लिखते हैं, five seven fifty seven, five seven fifty seven. ये हमारा पार्ट वन था। बिल्कुल नीट एंड क्लीन तरीके से आप लोग काम करोगे।
अभी हम अपना अगला क्वेश्चन देखेंगे। राइट द नंबर नेम्स. क्या है question? Write the number names. Second question है हमारा राइट द नंबर नेम्स. अभी कुछ नंबर्स गिवन होंगे, उनके हमने नंबर नेम लिखने हैं जो कि हम इंग्लिश में लिखेंगे। तो first number is thirty five. T H I R T Y thirty, F I V E five. Answer is thirty five. Next question is ninety three. अभी नाइन्टी थ्री को इंग्लिश में कैसे लिखेंगे हम? N I N E T Y ninety T H R double E three ninety three. अभी हमारा अगला क्वेश्चन है put greater than lesser than is equal to signs in the box. ठीक है स्टूडेंट्स, अभी हमने ग्रेटर देन लेसर देन और इज इक्वल टू साइन को बॉक्स में फिल करना है according to the condition. First question is seven hundred thirty seven और फोर हंड्रेड नाइन्टी फोर। अभी आप लोग बताओ कि सेवन हंड्रेड थर्टी सेवन बड़ा है फोर हंड्रेड नाइन्टी फोर से या छोटा है या इसके बराबर है। तो अभी हम फर्स्ट वाला देखेंगे, सेवन है ये फोर है, सेवन बड़ा होता है तो हमारा आंसर है seven hundred thirty seven is is equal to sorry seven hundred thirty seven is greater than four hundred ninety four. तो अभी हम अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं, eight hundred forty seven. Eight hundred forty seven और एट हंड्रेड सेवेंटी फोर में से कौन सी वैल्यू बड़ी है? अभी इसमें हम देखेंगे फर्स्ट जो हमारा नंबर है वो सेम है, तो हम अभी सेकंड वाला नंबर देखेंगे। सेकंड में यहाँ पर फोर है और यहाँ पर सेवन है। आप बताओ कौन सा बड़ा है? सेवन बड़ा है। तो answer is eight hundred forty seven is lesser than eight hundred seventy four.